आज हम एक सिंपल बैग बनाएँगे सिंपल तरीके से। ये हमने एक फैब्रिक का पीस लिया 22 इंच बाय 14 इंच 22 इंच बाय 14 इंच का एक पीस लिया। इसके पीछे रबर शीट अटैच की है। यहाँ से मैं फोल्ड करती हूँ और यहाँ पिन या क्लिप से हम ऊपर की साइड से जोड़ेंगे ताकि हमें इसके ऊपर शेप देना है। क्लिप लगा लेती हूँ। ऐसे हमने फोल्ड किया और यहाँ से हमने दो इंच का मार्क किया, यहाँ से ढाई इंच का 2.5 इंच, यहाँ से टू इंच का, ऐसे ही यहाँ से दो इंच, यहाँ से ढाई इंच का, यहाँ से एक इंच और ये हम यहाँ तक जोड़ेंगे। ऐसे ही यहाँ से एक इंच ये हम यहाँ पर जोड़ेंगे और जो हमने मार्क किया है इसके ऊपर हम कटिंग करते हैं ऐसे, और यहाँ से ऐसे ही यहाँ पर ऐसे हमने कटिंग किया। कटिंग होने के बाद सीधी साइड करेंगे, अगर रबर शीट है तो यहाँ से सिलाई करेंगे। ऐसे सेम साइज का हमने एक अस्तर का पीस कटिंग किया। ये 12 इंच की हमने जिपर ली। जिप की सीधी साइड फैब्रिक की सीधी साइड के ऊपर और इसके ऊपर ये अस्तर की सीधी साइड। यहाँ हमने सिलाई की। सिलाई होने के बाद ये अस्तर ऐसे अंदर की साइड करते हैं ऐसे, और यहाँ हम ये अस्तर नीचे यहाँ हम टॉप स्टिच करेंगे। ऐसे हमने टॉप स्टिच किया। इसके बाद ये साइड यहाँ और ये अस्तर यहाँ से हम बैक साइड रखेंगे, जिप के बैक साइड में, और सिलाई करेंगे। ऐसे हमें हमने यहाँ सिलाई की। सिलाई होने के बाद ये जिपर ऐसे सेपरेट करते हैं और अस्तर अंदर की साइड। ये होने के बाद हम यहाँ से ऐसे टॉप स्टिच करेंगे। यहाँ टॉप स्टिच होने के बाद दो रनर लेंगे, यहाँ से एक, यहाँ से एक। ये दो कॉर्नर्स हमने कटिंग किए थे, ये फैब्रिक हम लेते हैं।
यहाँ से फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, दोनों साइड हम सिलाई करेंगे। ये स्ट्रिप लेती हूँ दोनों। देखिए ऐसे हमने ये दो पट्टियाँ बनाई, ये चार इंच के हैं, यहाँ आप तीन इंच के भी ले सकते हैं। इसके बाद ये उल्टी साइड करेंगे, ऐसे हमने उल्टी साइड किया। ये चार इंच के हैं, लेकिन यहाँ आप तीन इंच ढाई इंच के भी ले सकते हैं। ये हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ ये जिपर है, इसके नीचे ऐसे डालेंगे। देखिए ऐसे फोल्ड किया, ये फोल्ड साइड अंदर की साइड में ऐसे रखा, यहाँ पिन से जोड़ेंगे और ये दूसरा दूसरी साइड में, यहाँ ये जिपर की साइड ऐसे अस्तर की साइड रहेगी। यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। कोई भी एक अस्तर साइड, अस्तर की साइड में इतनी स्पेस हम छोड़ेंगे, यहाँ से यहाँ तक ऐसे हमने इतनी स्पेस छोड़ी है यहाँ से और यहाँ से सिलाई की। ये होने के बाद ही कॉर्नर्स हम ऐसे जोड़ेंगे, ऐसे ही चारों चारों कॉर्नर्स ऐसे हमने चारों कॉर्नर्स के ऊपर सिलाई की। इसके बाद ये जो ओपन स्पेस थी यहाँ से सीधी साइड करेंगे, ये जिपर ओपन करते हैं और यहाँ से ये बैग बाहर निकालेंगे। यहाँ सीधी साइड करने के बाद ये ओपन स्पेस अंदर की साइड फोल्ड करेंगे ऐसे और इसके ऊपर टॉप स्टिच। यहाँ हमने टॉप स्टिच किया। ये होने के बाद ये अस्तर अंदर की साइड करते हैं। ये बड़े साइज़ का हमारा ये पाउच तैयार हो गया, बहुत सुंदर है।